नमस्कार साथियों मैं हर्बीर सिंग आप सभी का आपके अपने स्टेडी चैनल लर्ण इजी विद हर्बीर सिंग में स्वागत करता हूं जैसा कि आप जामते हैं कि MCD PRT पर केस हो चुका है एक तारिक लग चुकी है और जन्वरी में दूसरी तारिक है तो बात करते हैं result की जैसा कि आप जानते हैं कि result के बारे में काफी time से बात चल रही थी कि result December तक आ सकता है और ये काफी उम्मीद की जा रही थी लेकिन पिछले कुछ time से देखते हुए क्योंकि आपको पता है December ending होने पे आ रहा है December खत्म होने वाला है लेकिन अभी तक DSSB ने सिर्फ एक result अनाउंस किया है इसके बाद अभी कोई result नहीं दिया है तो बात करते हैं दोस्तों MCD PRT result की तो उम्मीद लगाई जा रही थी कि MCD PRT का result December तक आ सकता है और अगर result नहीं आता है तो हमने आपको बताया था कि 24 तारिक को 24 December को धरना दिया जाएगा लेकिन उम्मीद लगाई की result आ सकता है और अगर नहीं आएगा तो 24 तारिक को 24 December को धरना दिया जाएगा और उसके लिए काफी साती तयार भी हो गए थे तो दोस्तो अभी एक बहुती बड़ी खबर आई है वो मैं आपको बता देता हूँ दिल्ली अध्यापक बेरोजगार संग से धहरिय जी से मेरे बात हुई है और उन्होंने जो बात बताई है वो बिल्कुल चौकाने वाली है तो धहरिय जी ने बताया कि MCD-PRT का रिजल्ट अभी नहीं आने वाला उन्होंने बताया कि जो DSSB है वो अभी MCD-PRT का रिजल्ट घोसित नहीं कर रहा है और उन्होंने जो RTI की कॉपी मुझे दिखाई जो RTI उन्होंने लगाई है वो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ आप अभी अपने सिक्रीन पे देख सकते हैं आप जो अभी अपने सिक्रीन पे देख रहे हैं second जो point है इसमें बताया गया है मैं हिंदी में आपको बता देता हूँ कि जो अभी exam है 16 बटे 17 और 89 बटे 17 तो इनके result के बारे में अभी भी कोई information नहीं है मतलब कोई final date अभी available नहीं है आप देख पा रहे होंगे final date अभी कोई announce नहीं है कि वो result कब तक देंगे और इसके बाद जो आप देख पा रहे होंगे RTI Act 2005 ये RTI का जबाब है ये ऐसे नहीं कि कोई fake चीज है RTI का जबाब है और इससे आप समझ गए होंगे कि अभी DSSB MCD PRT का result देने वाला नहीं है तो दोस्तों दिल्ली अध्यापक बेरोजगार संग से जो मेरी धहर्यजी से बात हुई थी तो धहर्यजी ने क्या कहा है कि जो 24 तारिक को उनका धरना होने वाला है तो उसमें बोल रहे हैं कि वो चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग वहाँ पे पहुँचें जिससे DSSB पे दबाब बनाया जाए और रिजल्ट जल्दी से लाया जाए क्योंकि DSSB अभी किसी भी एंगल से रिजल्ट नहीं देने वाला क्योंकि ये फाइनल आप देख सकते हैं और इसमें आप डेट भी देख पा रहे होंगे 19.12.2018 तो ये आज की ही डेट है और अभी जो आप देख रहे हैं सिक्रीन पे इससे साबित होता है कि DSSB अभी कोई रिजल्ट देने वाला नहीं है 16 बटे 17 नवासी बटे 17 किसी का भी तो साथियों जो भी दोस्त जो भी साथी रिजल्ट चाहता है 24.12.2018 को करकर डूमा जो मेट्रो स्टेशन है वहाँ पे पहुंचे और जादा जानकारी के लिए मैंने आपको बता रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वर्ट्सअप गुरूप का लिंक है उस गुरूप में जोईन होने से आप धहरिया जी को सीधा मैसिज कर सकते हैं वो वहाँ पे उस गुरूप में हैं तो आप उनसे वहाँ पे कॉंटेक्ट कर सकते हैं इसके बाद जो भी साती वर्ट्सअप पे स्टैडी मैटिरियल्स फ्री स्टैडी मैटिरियल्स पाना चाहता है तो मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉंटेक्ट नमबर है वहाँ पे अपना नाम स्टैट और क्वालिफिकिशन बताके वहाँ पे एड हो सकते हैं और वहाँ पे फ्री स्टैडी मैटिरियल्स मिलता रहेगा तो दोस्तों एक बार फिर बताना चाहता हूँ कि अपने हग के लिए जरूर पहुंचें क्योंकि अगर आप नहीं पहुंचते हैं तो आने वाले टाइम में 2019 में आपको पता है इलेक्शन है, केस चल रहा है और ऐसा होता रहा तो भरती बहुत लंबी खिच जाएगी तो आप ज़्यादा से ज़्यादा संक्या में वहाँ पे पहुंचें जिससे आपको आपका हक मिल सके क्योंकि DSS भी अभी भी कोई रिजल्ट देने के मूड में नहीं है जैसा कि आपने अभी RTI में देखा है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सारी बाते समझ गये होंगे ज़्यादा से ज़्यादा संक्या में जो WhatsApp गुरूप है वो जोईन करें और अपने फ्रेंट्स को भी रिकमेंड करें कि उस गुरूप के थूँ आप जोईन हो सकते हैं और धहरिया जी से वहाँ पे बात कर सकते हैं तो दोस्तों यही सब कहते हुए उम्मीद करता हूँ कि आप सहयोग करेंगे देहरिया जी का भी और अपने हक के लिए जरूर लड़ेंगे तो गाइस गुट बाई टेक केर और थेंक यू